अगर कभी टाइगा को छोटी बच्ची के उपर ऐसे हाथ मारते हुए देखो तो समझ जाना कि वह बच्चों के उपर हमला करना चाहता है लेकिन कर नहीं पा रहा मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जैसे ही ये टाइगा छोटी बच्ची को देखता है वो उसके पास धीरे धीरे आने लगता है थोड़ी देर में वो बच्ची के पास पहुंच जाता है लेकिन शिशे की वजह से वो हमला नहीं कर पाता तो बच्ची के साथ खेलने लगता है